Hello, good morning students. Today I am going to start lesson fifth, standard fifth. इसमें हमने टू टॉपिक्स कर लिए थे। Zaire The Land of Dense Forest, एक देश के बारे में हम पढ़ रहे थे, कांगो गणराज्य के बारे में, Zaire The Land of Dense Forest. मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि ये जो देश है वो कहाँ स्थित है, भूमध्य रेखा के पास, यानी नियर द इक्वेटर लाइन। इसमें हमने देखा था वाइल्ड एनिमल्स और वेजिटेशंस देखी थी, क्योंकि ये इलाका है यहाँ बारिश बहुत होती है, जिसकी वजह से यहाँ पे आप कह सकते हो कि प्रचुर मात्रा में वनस्पतियां और वाइल्ड लाइफ, जहाँ पे वनस्पति होंगी, वन होंगे, वहां वाइल्ड लाइफ तो नेचुरली होएगी होएगी, इसलिए इसे natural zoo of the world भी कहा जाता है। नेचुरल जू यानी कि प्राकृतिक चिड़ियाघर। एक तो प्राकृतिक चिड़ियाघर बनाया हुआ होता है, ये अपने आप में ही एक चिड़ियाघर है, because क्योंकि यहाँ पे बहुत प्रकार के हर वैरायटी के जानवर पाए जाते हैं। लाइफ ऑफ द पीपल आज टॉपिक में हम करेंगे कि यहाँ पे लोग किस प्रकार के रहते हैं। Zaire is thinly populated country, most of its people live in scattered village, बिखरे हुए से टाइप के घरों में रहते हैं, यानी घुमंतु प्रजाति के लोग यहाँ रहते हैं। Some people live in towns who have adopt a modern lifestyle. अब कहते हैं कि पहले जो है घुमंतु प्रजाति के लोग यहाँ रहते थे, घूमते रहते थे खाने की तलाश में, बट नाउ आज के दिनों में अब जो लाइफ हम देख रहे हैं उसमें उन्होंने मॉडर्न लाइफ को अडेप्ट कर लिया है, यानी कि अब उनकी जिंदगी भी क्या होगी, आधुनिक हो गई है, वो भी अब शहरों में बसने लगे हैं। Tribal communities comprise major population group of Zaire. कहते हैं आदिवासी लोग, जो ट्राइबल कम्युनिटीज है, these include the Bantus, Pygmy and Nilotes. तीन प्रकार की प्रजातियां पाई जाती है, Bantus, Pygmy and Nilotes. Pygmy जो है यहाँ के नेचुरल इनहेबिटेंट्स होते हैं, यानी कि यहाँ के रहवासी, जो हम कह सकते हैं कि यहाँ पैदा हुए हुए हैं, तो वो प्रजाति है। The Bantus are divide into more than 200 tribal groups. इनके आगे ग्रुप्स है ट्राइबल, जो आदिवासियों के ग्रुप बंटे हुए हैं। They speak their own tribal language, वो अपनी ट्राइबल लैंग्वेज का यूज करते हैं। They are tall, dark and have curly hair. कहते हैं इनका रंग पक्का होता है लोगों का, हेयर जो है क्रूली है, घुंघराले बालों वाले है, ब्रॉड एंड फ्लैट नोजेज, इनका जो है मुंह का आकार एक जैसा होता है लोगों का, मतलब हमसे तो बहुत ही कम मिलते हैं, ये अलग ही तरीके के होते हैं, लंबे लंबे से और मतलब चौड़े मुंह के हम जिसको बोल सकते हैं। They live in compact village on sites. ये क्या है, गांव के बाहर छोटे छोटे झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं। They make their huts with sloping roofs, ये कचरे की रूफ वाली अपने घर की छतें रखते हैं। द प्रैक्टिस फार्मिंग, ये जो लोग हैं खेती करते हैं। Maize and rice are grown, maize मक्का और राइस होता है चावल, यहाँ बोया जाता है। Cassava is the staple food. Cassava, cassava क्या होता है, इनका खाने का एक पदार्थ होता है जो यहाँ पे सबसे ज्यादा मात्रा में खाया, खाया जाता है। एक आलू की तरह ही पदार्थ होता है इनके खाने का। It's flour use for making chapatis, और इसके आटे से वो क्या बनाते हैं, चपातीज यानी कि रोटियां। This Plant has long और फ्लैसी रूट्स और ट्यूब अंडर द ग्राउंड. इस प्लांट की क्या होती है, गहरी जड़ें होती है। The tubers are taken out of from the ground and soaked in water for many days. Then the skin is flipped off. The tubers are dry and flour is made for them. Yam and potato are also cultivated. Cash crops such as oil, कहते हैं यहाँ पोटैटो भी जो है उगाया जाता है, पोटैटो आलू, और ऑयल फूड मतलब ऑयल की जो भी फसलें होती हैं, कोकोनट की, कॉफी की भी होती है, रबड़, रबड़ का जो है यहाँ उत्पादन होता है। नेक्स्ट है इसका the Pygmies are the original inhabitant of Zaire. Pygmy क्या है, यहाँ के ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स यानी कि स्थायी निवासी हैं। They are short shirted only 4 feet. और पिग्मी जो होते हैं वो ओनली 4 ही फुट के मिलेंगे आपको, यानी कि यहाँ लोग क्या होते हैं, जो हमने पहले, अ, कम्युनिटीज पढ़ा था वो तो लंबे होते हैं, बट ये पिग्मीज जो होते हैं वो 4 फुट के, यानी कि आदमी आपको चार साढ़े चार फुट का ही मिलेगा, इससे मतलब लंबा नहीं मिलेगा मैक्सिमम, और 4 फुट लगा लो आप, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा। और ढाई ढाई तीन तीन फुट के भी इंसान यहाँ रहते हैं। तो मतलब यहाँ की ये जो इनहेबिटेंट है पिग्मीज, इनकी हाइट है ये। द प्रैक्टिस हंटिंग, ये क्या करते हैं, शिकार करते हैं, ट्रैपिंग एंड फूड गैदरिंग, और भोजन इकट्ठा करने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं। The mostly live in Ituni forest. Ituri forest ये अपने, अ, उसमें रहते हैं। The live in small huts and often wander in search of food. They are perhaps most primitive people in the world. They still use bows and arrows to hunt wild animals. कहते हैं कि ये एरोज और बाउज का प्रयोग करते हैं किसके लिए, शिकार करने के लिए, ठीक है। They also use to nets made of creeper to trap animal. ये एनिमल्स के लिए क्रीपर्स यानी बेलों का प्रयोग करते हैं जाल बिछाने के लिए। Meat, fruits, wild berries, roots, shoots etcetera from their foods, ये फूड से प्राप्त करते हैं। The wear little और नो क्लोथिस एट ऑल, यहाँ के लोग बहुत ही छोटे कपड़े पहनते हैं और एवन देन कुछ कुछ डालते भी नहीं है। Agriculture and economic resources, agriculture कैसी है और इकोनॉमिक रिसोर्सेज कैसा है। Zaire is chiefly an agriculture country. Zaire क्या है, एक मुख्य रूप से खेती प्रधान देश यानी कृषि करता है। People grown banana, cassava, groundnut, millets, maize, vegetables, oil palm, यानी कि यहाँ पे खेती की जाती है तिलों की, दालों की, वेजिटेबल्स की, मेजे की, कसावा की, बनाना या केला उगाया जाता है, रबड़ की, coffee, cotton are the main cash crop. और यहाँ की कैश क्रॉप जो है वो नकदी फसलें हम जिसको कह सकते हैं, कॉफी और cotton. Most of the farmer practice shifting cultivation called milka. They clear forest for farming and abandon the same after 2-3 years of cultivation. कहते हैं कि ये जमीन पे 2-3 साल के लिए खेती करते हैं, जंगलों को साफ करते हैं और उसके बाद उस जमीन को छोड़ के दूसरी जमीन पे खेती करते हैं, तब तक वो जमीन क्या हो जाती है, उपजाऊ हो जाती है। This practice proved harmful as it cause to animal erosion of deforestation, यानी कि अ, अ, कटाव, जिससे मतलब मिट्टी का कटाव ना हो, सोइल एरोसेशन ना हो, इसके लिए वो क्या करते हैं, ये खेती करते हैं, यानी कि मिट्टी के कटाव से बचाने के लिए। माइनिंग देखिए, यहाँ की खान जो है खनन का कार्य करते हैं। Zaire is rich in mineral resources like diamond, copper, cobalt, gold, magnesium, uranium etcetera. कहते हैं ये प्रकार के यहाँ क्या, क्या पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, खनिज पाए जाते हैं, धातुएं पाई जाती है, डायमंड, कॉपर, कोबाल्ट, निकल, लोहा, तांबा etcetera. Katanga is particularly famous for this mineral. Katanga जो जगह है, माइंस है वहां पे, खनिज के जो खनन है वो फेमस है इसके लिए। Manufacturing industries are not developed here. यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कोई इंडस्ट्रीज नहीं है, यानी कि कोई उद्योग नहीं है। Therefore most of the minerals are exported. इसलिए जो सारा का सारा खनिज है ना वो दूसरे देशों में भेजा जाता है। अगर उद्योग होते तो उनसे कुछ यूजफुल थिंग्स बनती, बट वो क्या करते हैं, सारा का सारा जो खनिज है वो दूसरे देशों में एक्सपोर्ट करते हैं। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है? जो बिजली होती है वो किससे की जाती है? पानी से पैदा, उसे कहा जाता है hydro electricity. Produce from number of dams build across river. और यहाँ की नदियों पे जो है वो बांध बनाए गए हैं, डैम, जिससे बांध बनाकर बिजली उत्पादित की जाती है, उसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम इसके ट्रांसपोर्ट के बारे में पढ़ेंगे। I hope तुम्हें समझ आया होगा। एक बार वीडियो को स्लो करके देख लेना, नहीं आया तो बहुत ही फास्टली बनी है। Thank you.